Welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो हमें बढ़त की ओर जाता हुआ तो दिख रहा था, बट अभी वो सपोर्ट लेवल ढूंढ रहा है और वो सपोर्ट ऐसे लेवल पे लेने वाला है जहाँ पर हमें काफ़ी वेट करना होगा उसे ख़रीदने के लिए। और अगर आप एक शेयर होल्डर्स हो, अगर आप उस स्टॉक के शेयर होल्डर्स हो तो आपको वेट करना चाहिए। उस स्टॉक में अगर ख़रीदारी भी करना हो और आपको अगर ऐसा लग रहा हो कि अब स्टॉक गिरने ही वाला है, गिरने ही वाला है, तो आपको वेट करना चाहिए। मैं ऐसे लेवल के बारे में बताऊंगा जिससे आपको थोड़ा रिलीफ मिलेगा। और अगर आप एक नए इन्वेस्टर्स हो और ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है आपके आपके लिए। तो गाइस, हम बात करने वाले हैं आज BHEL के बारे में। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस, और एक मेरा चैनल है चार्ट वॉरियर, जहाँ पर बैंक निफ्टी और निफ्टी के जो चार्ट है उसका डेली अपडेट मैं देते रहता हूँ, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना, काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। तो गाइस, बात करूँगा मैं BHEL के स्टॉक के बारे में। उस स्टॉक का नाम है BHEL और उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड इसका पूरा नाम है। और बात करेंगे अगर करंट प्राइस की, तो करंट प्राइस भी आप देख सकते हो यहाँ पर छप्पन रुपये सत्तर पैसे के आसपास का यहाँ पर करंट प्राइस इसका चल रहा है। और वही अगर बात करें कितना क्या कुछ स्टॉक में गिरावट आ रही है, तो गिरावट भी आप देख सकते हो, लगभग स्टॉक में गिरावट आ गई है। यहाँ पर आज की अगर बात करूँ तो जीरो पॉइंट पैंतालीस पैसे के आसपास स्टॉक गिरता हुआ नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें जीरो पॉइंट उनासी परसेंट की यहाँ पर गिरावट है। तो गिरावट जो आ रही थी उसी के लिए मैंने वीडियो बनाया कि गिरावट क्यों आ रही है, तो उसी के बारे में बात करने वाला हूँ कि क्या कुछ हो सकता है। तो मार्केट कैप भी देख ही लेता है गाइस। तो मार्केट कैप अगर बात करूँ तो उन्नीस पॉइंट चौहत्तर हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है, जो काफ़ी अच्छी बात है स्टॉक के लिए। तो देखते हैं कि क्या कुछ स्टॉक में होने वाला है। तो बात करेंगे हम पहले इसके चार्ट की। तो गाइस, चार्ट पर मैं आ गया हूँ। तो यहाँ पर BHEL के चार्ट की अगर बात करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर अगर मैं जूम करके बताऊँ तो यहाँ पर अगर देखो तो स्टॉक रेजिस्टेंस लेवल की बात करूँ तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल भी यहाँ पर दो रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर रिजेक्शन यहाँ पर मिलता हुआ दिख रहा है और यहाँ पर सपोर्ट लेने की ये कोशिश कर रहा है। और इसके बाद ही अगर बात की जाए तो ये सपोर्ट लेवल मैंने क्यों बनाया है, क्योंकि आप देख सकते हो इस लेवल पे भी इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की थी, फिर इसके बाद ये साइडवेज गया और अच्छा हाई लगा। यहाँ पर भी ब्रेकआउट इसे मिला था, वो मैंने प्रीवियस वीडियोस में इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दी है, बट वो अभी यूज़ में नहीं है। तो यहाँ पर जैसे ही उठा तो यहाँ पर साइडवेज चला स्टॉक, फिर यहाँ पर इसे रिजेक्शन मिला, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर रिजेक्शन रिजेक्शन मिल रहा है, फिर ये यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। गाइस, कौन से लेवल पे चौपन रुपये के आसपास से सपोर्ट ले सकता है और यहाँ से सपोर्ट लेके सीधा ऊपर की ओर जा सकता है। यहाँ पर सपोर्ट लेके साइडवेज जा सकता है। तो हमें वेट करना है ब्रेकआउट का, और ब्रेकआउट हमें कहाँ मिलने वाला है, तो ब्रेकआउट अगर देखा जाएगा इस तो ब्रेकआउट आप देख सकते हो इन लेवल्स पे अगर मिल जाएगा तो रिट्रेस करके सीधा हाई राइज लगाने वाला है। तो ऐसा कुछ इसमें एनालिसिस हमें बनता हुआ दिख रहा था। बट अगर जैसे ही ब्रेकआउट मिलता है, सपोर्ट लेता है, तो भी आप इसमें खरीद सकते हो, क्योंकि उसके बाद इसमें ब्रेकआउट मिलेगा और काफ़ी और इसमें वॉल्यूम्स भी अच्छे है गाइस, उसके वॉल्यूम्स के बारे में हम बात करेंगे कि क्या कुछ इस स्टॉक में हो सकता है। तो अब बात करते हैं हम क्या कुछ रेजिस्टेंस लेवल है, क्या कुछ सपोर्ट लेवल है, उसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप मैं आ गया हूँ। इसके रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ, जैसे कि मैंने बोला कि रेजिस्टेंस लेवल के बारे में हम बात करेंगे, तो रेजिस्टेंस लेवल आप देख सकते हो fifty seven point eighty पर एटी का इसका रेजिस्टेंस लेवल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वही अगर बात करें रेजिस्टेंस सेकंड रेजिस्टेंस की तो अट्ठावन रुपये पैसे पैंतालीस पैसे के आसपास यहाँ पर नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें थर्ड रेजिस्टेंस की तो यहाँ पर अट्ठावन रुपये पचासी पैसे नज़र आएगा। वही सपोर्ट लेवल की अगर बात की जाएगा इस तो सपोर्ट लेवल भी आप यहाँ पर देख सकते हो, लगभग छप्पन रुपये पचहत्तर पैसे का सपोर्ट लेवल है। और ये अगर बात करें सेकेंड सपोर्ट लेवल की तो सेकेंड सपोर्ट लेवल भी आप देख सकते हो छप्पन रुपये तक है। और जो थर्ड है यहाँ तक आ सकता है कि इस मेरे हिसाब से तो यहाँ तक इस लेवल तक तो ये आएगा ही आएगा। मेरे को ऐसा लगता है कि चौपन रुपये पचपन रुपये तक तो ये स्टॉक आएगा ही आएगा। तो देखना होगा क्या कुछ होता है। तो बात करें अगर प्राइस की तो प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में अगर देखा जाए तो जीरो पॉइंट अठारह परसेंट अभी प्लस में भले ही चल रहा है, बट माइनस में आ सकता है शाम होते होते, क्योंकि स्टॉक में तो आज हमें गिरावट ही हमें देखने को मिलेंगी और गिरावट से ही इसमें ऐड होगा। और वही अगर मंथ मंथ की बात करूँ तो वन मंथ में भी आप देख सकते हो six point thirty eight percent के आसपास की हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है और प्लस में ही था। और अगर थ्री मंथ्स की बात की जाए तो माइनस ट्वेल्व परसेंट है, माइनस ट्वेल्व पॉइंट थर्टी और सेवन परसेंट यहाँ पर दिख जाएगा। वही अगर बात की जाए इसमें वन ईयर का तो वन ईयर में eighty nine point seventy eight percent के आसपास आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है गाइस। वही अगर बात करें इसके ट्रेड वैल्यू की तो ट्रेड वैल्यू भी आप देख सकते हो फोर करोड़ के समथिंग आज देखने को मिल रही है। भले ही ये पिछले कई टाइम से ज़्यादा है बट इसमें और बढ़ सकता है, हो सकता है इसमें सेल ज़्यादा हो रही हो तो भी देखना होगा क्या कुछ होता है। वही अगर बात करें यस्टरडे में तो टू करोड़ के समथिंग यहाँ पर हमें जाता हुआ दिख रहा था। और कम्युनिटी डिलीवरी की अगर मैं बात करूँ गाइस तो कम्युनिटी डिलीवरी में भी अगर देखा जाए तो बावन लाख के समथिंग है और तीन करोड़ के आसपास यहाँ पर एवरेज इसका देख रहा है। एवरेज की अगर बात करें तो तीन करोड़ के आसपास है और बासठ लाख के आसपास के यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको दिख जाएगी। वही अगर बात करेगा इस यहाँ पर वन वीक के एवरेज की तो वन मंथ के सॉरी वन मंथ के एवरेज की अगर मैं बात करूँ तो वन मंथ के एवरेज में आपको यहाँ पर क्लियरली दिख जाएगा फोर करोड़ के समथिंग है जो अभी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वही कॉम्बिनेंट डिलीवरी की बात करें वन मंथ की तो सिक्सटी नाइन लाख के समथिंग यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है। वही गाइज अगर बात करें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स में क्या कुछ यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है तो 95 परसेंट तक की बाइंग कॉल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। 95 परसेंट तक की बाइंग कॉल यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है गाइस। लगभग 5 परसेंट तक होल्ड यहाँ पर हम इसे रख सकते हैं, 5 परसेंट तक की होल्डिंग हम यहाँ पर इसे रख सकते हैं। यहाँ पर होल्ड के लिए भी कॉल आया है। तो सेलिंग आपके बात की जाए तो जीरो परसेंट है, सेलिंग की बात की जाए तो जीरो परसेंट है। और अभी भी बाइंग कॉल के लिए है, क्योंकि मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि ये सपोर्ट लेवल रह रहा है और कोई भी स्टॉक अगर बढ़ता है, स्टॉक में अगर पॉजिटिव चीज़ें हमें देखने को नज़र आती है तो उसमें प्रॉफिट बुकिंग भी होती है। प्रॉफिट बुकिंग के कारण उसमें हमें किसी पर्टिकुलर लेवल पे बाय करना चाहिए, तो वही अभी ये लेवल्स आ गए हैं, तो हमें इस लेवल्स पे अगर बाइंग करना है तो ये सबसे सही लेवल्स हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें गाइस, यहाँ पर अगर बात करें रेवेन्यूज़ की, तो रेवेन्यूज़ भी ईयर ऑन ईयर अच्छा बढ़ रहा था, बट अभी कम यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो देखते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू की अगर बारे में बात कर लूँ तो रेवेन्यू इतने अच्छे खासे इसके बड़े नहीं हैं अगर बात करें तो। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हो। अगर बात करें 2017, 18 और 19 की, 2017, 18 और 19 की अगर देखी जाए तो एक अच्छे से लेवल पे जा रहा था, अच्छा बढ़ रहा था यहाँ पर। और 2017 की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार चार सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास का रेवेन्यू यहाँ पर बढ़ता हुआ हमें नजर आ रहा था। वही 2018 की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ के आसपास है। वही 2019 में देखें तो तीस हज़ार चार सौ इकतालीस के आसपास दिख जाएगा। वही 2020 की अगर मैं बात करूँ गाइस तो इक्कीस हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ के आसपास यहाँ पर काफ़ी डाउन ट्रेंड में आ गया था। हाँ, तो कोविड का भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा था स्टॉक पे, तो जिसके कारण भी ये नीचे आ रहा था गाइस। वही अगर बात की जाए इसमें अगर बात करें 2021 की, तो 2021 में 17,308 करोड़ के समथिंग आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। बात करेंगे अब नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट में क्या कुछ है, तो नेट प्रॉफिट में अगर देखा जाए तो पिछले थ्री इयर्स से अगर अच्छ-, काफ़ी अच्छा ऊपर की ओर जाता हुआ हमें दिख रहा है। और अगर बात करें 2019 में तो एक अब पहले बात करें तो 2017 की, तो 2017 में अगर देखा जाए तो 478 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था, सॉरी नेट प्रॉफिट था। 2018 की बात करें तो 828 करोड़ के आसपास है। 2019 की बात करें तो 1188 है। और 2020 की अगर बात करें तो यहाँ पर माइनस में हमें जाता हुआ दिख रहा है, लगभग एक हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़ माइनस में हमें दिख रहा है। वही 2021 की बात करें तो माइनस दो हज़ार सात सौ तिरतालीस करोड़ है 2021 में। तो ईयर ऑन ईयर भी यहाँ पर आ, अच्छा ट्रेड कर रहा था, अच्छा नेट प्रॉफिट भी जनरेट होते हुए हमें दिख रहा था 2019 तक, बट 2020 और 21 में काफ़ी डाउन नहीं जाता हुआ दिख रहा है। तो इसके लिए भी ये कंपनी कुछ ना कुछ करेगी। वही बात करें अगर गाइस प्रमोटर्स की, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी स्टॉक में, तो इसमें sixty three point seventy percent के आसपास होल्डिंग है सिर्फ प्रमोटर्स की। और प्रमोटर्स के बाद की अगर बात करूँ मैं यहाँ पर एफ I की होल्डिंग, तो एफ I की होल्डिंग भी दिख जाएंगे four point six seven percent के आसपास है। वही डी I की देखी जाए तो ट्वेल्व पॉइंट फोर परसेंट के आसपास दिख जाएंगे। वही अगर बात करें पब्लिक होल्डिंग की तो nineteen point seventy six percent की होल्डिंग यहाँ पर, यहाँ पर दिख जाएंगे आपको पब्लिक की। तो यहाँ पर होल्डिंग के बारे में देखा जाए तो होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी हमें नज़र आ रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी यहाँ पर ज़्यादा है। और ये अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की होल्डिंग देखी जाए तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की देखी जाए तो sixty three point seventeen percent के आसपास है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की होल्डिंग। तो काफ़ी पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रही है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की होल्डिंग। वही अगर बात करें गाइस यहाँ पर अगर देखा life insurance corporation of India, India की तो ten point zero seven percent के आसपास है। वही बात करें अगर यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग की तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की अगर देखी जाए तो one point zero One point zero four percent के आसपास है। बॉडीज कॉर्पोरेट की one point zero sorry zero point seventeen percent है। एच की ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट के आसपास है। तो होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी हमें दिखाई दे रही है गाइस। वही चार्ट की बात करें तो चार्ट में भी अच्छा खासा है और म्यूचुअल फंड्स भी अच्छे खासे इसमें दिखाई दे रहे हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सपोर्ट का वेट करना गाइस।